यह दंतुरित मुस्कान कविता में छोटे बच्चे की मनोहारी मुस्कान देखकर कवि के मन में जो भाव उमड़ते हैं उन्हें कविता में अनेक बिंबों के माध्यम से प्रकट किया गया है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लेखक के बारे में। तो लेखक हैं इसके नागार्जुन। नागार्जुन का जन्म बिहार के दरभंगा जिले के सतलखा गांव में सन उन्नीस सौ ग्यारह में हुआ। उनका मूल नाम वैद्यनाथ मिश्र था। आरंभिक शिक्षा संस्कृत पाठशाला में हुई। फिर अध्ययन के लिए वे बनारस और कोलकाता गए। उन्नीस सौ छत्तीस में वे श्रीलंका गए और वहीं बौद्ध धर्म में दीक्षित हुए। दो साल प्रवास के बाद उन्नीस सौ अड़तीस में स्वदेश लौट आए। घुमक्कड़ी और अक्खड़ स्वभाव के धनी नागार्जुन ने अनेक बार संपूर्ण भारत की यात्रा की। सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में उनका देहांत हो गया। उनकी अन्य कृतियां हैं युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, हजार हजार बाहों वाली, तुमने कहा था, पुरानी जूतियों का कोरस, आखिर ऐसा क्या कह दिया मैंने, मैं मिलिट्री का बूढ़ा घोड़ा। यह कविता जो है इसमें छोटे बच्चे की मनोहारी मुस्कान देखकर कवि के मन में जो भाव उमड़ते हैं उसके बारे में लिखी है। कवि का मानना है कि इस सुंदरता में ही जीवन का संदेश है। इस सुंदरता की व्याप्ति ऐसी है कि कठोर से कठोर मन भी पिघल जाए। इस दंतुरित मुस्कान की मोहकता तब और बढ़ जाती है जब उसके साथ नज़रों का बांकपन जुड़ जाता है। फसल शब्द दूसरी कविता जो है उसमें फसल के बारे में बताया है। इसमें फसल का नाम सुनते ही खेतों में लहलहाती फसल आंखों के सामने आ जाती है, परंतु फसल है क्या और उसे पैदा करने में किन किन तत्वों का योगदान होता है, इसे बताया है नागार्जुन ने अपनी कविता फसल में। यह दंतुरित मुस्कान, पहले मैं इसकी व्याख्या बता देती हूँ, फिर आपको इसके प्रश्नोत्तर बता दूंगी। तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान, धुली धूसर तुम्हारे ये गात। तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान यानी छोटे बच्चे के नए नए दांत आए हैं, कवि उसे देखकर कहता है कि तुम्हारी यह जो नए दांतों वाली मुस्कान है यह किसी मृतक इंसान में भी जीवन प्रदान करने वाली है। धुली धूसर यानी मिट्टी से सना हुआ तुम्हारा ये गात, गात यानी शरीर। बच्चे को देखकर वो कह रहा है कि तुम्हारा मिट्टी से सना ये जो शरीर है, छोड़कर तालाब मेरी झोपड़ी में खिल रहे जलजात। तालाब को छोड़ करके मेरी झोपड़ी में बच्चे के आने के कारण कमल के फूल की तरह खिलावट आ गई है या कमल का फूल जैसे खिल आया है। यहाँ पर बच्चे की तुलना कमल से की गई है। परस पाकर तुम्हारा ही प्राण, परस यानी स्पर्श, स्पर्श पाकर तुम्हारा ही प्राण पिघल कर जल बन गया होगा कठिन पाषाण। तुम्हारा जो जीवन है वो पहले पाषाण रहा होगा और वो जल बन गया होगा, जिसे तुम्हें तुमने जिसे भी स्पर्श कर दिया होगा वो पत्थर भी पिघल कर जल बन गया होगा। छोटे बच्चे के बारे में कवि के ये विचार हैं। छू गया तुमसे कि झरने लग पड़े शेफालिका के फूल। तुमसे जो भी छू गया होगा, चाहे वो बांस या बबूल का पेड़ हो, तो वो भी शेफाली का फूल बन गया होगा। तुम मुझे पाए नहीं पहचान, देखते ही रहोगे अनिमेष, थक गए हो आँख लूँ मैं फेर। तुम मुझे अभी जानते नहीं हो, इसलिए तुम मुझे लगातार देख रहे हो। अनिमेष यानी लगातार देखना। थक गए हो आँख लूँ मैं फेर, तुम थक गए होगे इसलिए मैं तुमसे आंखें फेर लेता हूँ। क्या हुआ यदि हो सके परिचित ना पहली बार, यदि तुम तुम्हारी माँ ना माध्यम बनी होती आज। यदि तुम मुझे जानते नहीं हो, लेकिन यदि तुम्हारी माँ माध्यम नहीं बनी होती, मैं न सकता देख मैंने पाता जान तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान। यदि तुम्हारी माँ माध्यम नहीं बनी होती तो मैं यह तुम्हारी नई नई दांतों वाली मुस्कान नहीं देख पाता। इसलिए धन्य तुम, माँ भी तुम्हारी धन्य, तुम धन्य हो और तुम्हारी माँ भी धन्य है। चिर प्रवासी मैं इतर मैं अन्य। चिर प्रवासी यानी मैं बहुत दूर का हूँ, मैं इतर यानी अलग हूँ, मैं कोई और हूँ। इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क। अपने आप को अतिथि बताते हुए कवि कहता है कि तुम्हारा मुझसे क्या संपर्क रहा होगा। उंगलियां माँ की कराती रही हैं मधुपर्क। तुम्हारी माँ की उंगलियां तुम्हें मधुपान कराती रहती हैं। देखते तुम इधर कनखी मार, तुम तिरछी नज़रों से मुझे देख लेते हो। और होती जबकि आंखें चार, और जब तुम तुम्हारी और मेरी आंखें मिलकर के चार हो जाती हैं, तब तुम्हारी दंतुरित मुस्कान, तब तुम्हारे छोटे छोटे दांतों वाली मुस्कान जो है मुझे लगती बड़ी ही छविमान, बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही प्यारी लगती है। सुंदर मुस्कान को छविमान मुस्कान कहा है।
मधुपर्क जो है यहाँ पर पे, इसका अर्थ मैं आपको बता देती हूँ। एक थोड़ा डिफरेंट वर्ड आ रहा है मधुपर्क। ये होता है दही, घी, शहद, जल, इन पांचों चीज़ों को मिलाकर के देवताओं को जो अर्पित किया जाता है, लोग इसे पंचामृत भी कहते हैं। इस कविता में इसका प्रयोग बच्चे को जीवन देने वाला आत्मीयता की मिठास से युक्त माँ के प्यार के रूप में हुआ है। नेक्स्ट कविता है फसल। एक के नहीं दो के नहीं, ढेर सारी नदियों के पानी का जादू। यानी कि किसी एक या दो नदियों का नहीं, बहुत सारी नदियों के पानी का जादू है। एक के नहीं दो के नहीं, लाख लाख कोटि कोटि हाथों के स्पर्श की गरिमा। एक ही एक की नहीं दो की नहीं, हजार हजार खेतों की मिट्टी का गुणधर्म। कवि क्या कहता है कि फसल जब उगती है तो किसी एक या दो नदियों के पानी का नहीं, बहुत सारे नदियों के पानी का और हजारों खेतों की मिट्टी का गुणधर्म होता है। फसल क्या है और तो कुछ नहीं है, वह नदियों के पानी का जादू है वह। यानी कि हमारी नदियों के पानी में वह जादू है, हाथों के स्पर्श की महिमा है। यानी किसान जो फसल उगाता है उसके उसके हाथों से जो उसमें स्पर्श से जो उसमें जादू आ जाता है, ये सब उसी का रिजल्ट होता है कि फसल उगती है। भूरी काली संदली मिट्टी का गुण धर्म है। रूपांतर है सूरज की किरणों का, सिमटा हुआ संकोच है हवा की थिरकन का। काली मिट्टी, जल और किसान के हाथों का स्पर्श, हजारों खेतों की मिट्टी और सूरज की किरणें, ये सब मिलकर के एक अच्छी फसल का निर्माण करते हैं। कविता में यही बताया गया है कि फसल जो है किस प्रकार से खेतों में लहलाती हुई हमारी आंखों के सामने आ जाती है, क्या उसे पैदा करने में किन किन तत्वों का योगदान है। यानी कि हजारों नदियों का, मिट्टी का और किसान के हाथों के स्पर्श का और सूर्य की किरणों का हमारी फसल को उगाने में बहुत अधिक ध्यान होता है। इस कविता में यह रेखांकित किया गया है कि प्रकृति और मनुष्य के सहयोग से ही सृजन संभव है।
अब आते हैं प्रश्नोत्तर। प्रश्नोत्तर मैं आपको बता रही हूँ। प्रश्नोत्तर, बच्चे की दंतुरित मुस्कान का कवि के मन पर क्या प्रभाव पड़ता है? पहला प्रश्न है, इसका उत्तर है, बच्चे की दंतुरित मुस्कान का कवि के मन पर अत्यंत गहरा प्रभाव पड़ता है। कवि को बच्चे की मुस्कान बहुत मनमोहक लगती है और यह मुस्कान मृतक शरीर में भी प्राण डालने वाली है। दूसरा प्रश्न है, बच्चे की मुस्कान और एक बड़े व्यक्ति की मुस्कान में क्या अंतर है? बच्चे की मुस्कान और बड़े व्यक्ति की मुस्कान में अंतर बताते हुए कवि कहता है कि बच्चे मुस्कुराते समय किसी खास मौके की प्रतीक्षा नहीं करते हैं, जबकि बड़ों के मुस्कुराने की खास वजह होती है। दूसरा, बच्चों का मुस्कुराना सभी को प्रभावित करता है, परंतु बड़ों का मुस्कुराना लोगों को प्रभावित नहीं कर सकता है। तीसरा, बच्चे की हंसी में निश्चलता होती है, लेकिन बड़ों की मुस्कुराहट कृत्रिम भी होती है। छोटे बच्चों की मुस्कान में निश्चलता बताई है, निश्चल का कोई भाव नहीं होता है। तीसरा प्रश्न है, कवि ने बच्चे की मुस्कान के सौंदर्य को किन किन बिंबों के माध्यम से व्यक्त किया है? उत्तर कैसे लिखेंगे? कवि नागार्जुन ने बच्चे की मुस्कान के सौंदर्य को जिन बिंबों के माध्यम से व्यक्त किया है वे निम्नलिखित हैं। बिंब का मतलब होता है प्रतीक चिन्ह या प्रतिबिंब। तो पहला वो कहता है कि मृतक में भी जान डाल देती है बच्चे की मुस्कान। दूसरा है कमल का तालाब छोड़कर झोपड़ी में खिलना। तीसरा है बांस या बबूल से शेफाली के कर के फूलों का झरना। चौथा है स्पर्श पाकर पाषाण का पिघल जाना। पांचवा है तिरछी नजरों से देखकर मुस्कुराना। नेक्स्ट प्रश्न है, भाव स्पष्ट कीजिए। छोड़कर तालाब मेरी झोपड़ी में खिल रही हैं जलजात। उत्तर प्रस्तुत काव्यांश का भाव है कि कोमल शरीर वाले बच्चे खेलते हुए बहुत आकर्षक आकर्षक लगते हैं। उन्हें देखकर ऐसा लगता है जैसे कोई कमल का फूल तालाब में ना खिल करके वहीं पर खिल गया हो। दूसरा प्रश्न है, छू गया तुमसे कि झरने लगे शेफालिका के फूल, बांस था कि बबूल। इसमें काव्यांश का भाव यह है कि बच्चों के स्पर्श में ऐसा जादू होता है कि कठोर प्रकृति वाले भावहीन और संवेदना शून्य व्यक्तियों को भी सुख, आनंद और वात्सल्य रस का संचार कर देता है।
रचना और अभिव्यक्ति के प्रश्नों की बात कर रहे हैं। इसमें मुस्कान और क्रोध में भिन्न भिन्न भाव हैं। इनकी उपस्थिति से बने वातावरण की भिन्नता का चित्रण कीजिए। इसका उत्तर लिखेंगे, मुस्कान और क्रोध परस्पर विलोम भाव हैं। मुस्कान से चेहरा आकर्षक, मन में प्रसन्नता और वातावरण में उल्लास भर जाता है। मुस्कान कठोर एवं भाव शून्य हृदय वाले को भी कोमल और भावयुक्त बना देती है। इसमें पराये को भी अपना बना लेने की अद्भुत क्षमता होती है। जबकि ठीक इसके विपरीत क्रोध से चेहरा भयानक, मन अशांत और वातावरण तनाव मुक्त बन जाता है। क्रोध से हृदय कठोर और संवेदनहीन हो जाता है। लोगों में भय और आतंक उत्पन्न हो जाता है, जिससे गैर तो गैर अपने भी पराये बन जाते हैं। प्रश्न है, तंतुरित मुस्कान से बच्चे की उम्र का अनुमान लगाइए और तर्क सहित उत्तर दीजिए। बच्चे के दांत मुख्यतः नौ महीने से लेकर एक साल में आने लगते हैं। कई बार इससे कम या अधिक समय भी लग जाया करता है, परंतु यहाँ माँ उंगलियों से मधुपर्क करा रही है, अतः बच्चे की आयु लगभग एक वर्ष लगती है। बच्चा अपनी निश्चल धंतुरित मुस्कान से सबका मन मोह लेता है। सातवां प्रश्न है, बच्चों से कवि की मुलाकात का जो शब्द चित्र उपस्थित हुआ है उसे अपने शब्दों में लिखिए। कवि और बच्चा दोनों एक दूसरे से सर्वथा अपरिचित थे, इसी कारण बच्चा उसे एक टक देखता रहता है। बच्चे ने कवि की उंगलियां पकड़ रखी हैं और अपलक कवि को निहार रहा था। बच्चा कहीं देखते देखते ना सोच थक जाए, इसे सोचकर कवि अपनी आंखें फिरा लेता है, किंतु बच्चा उसे तिरछी नजरों से देखता है। जब दोनों की आंखें मिलती हैं तो बच्चा मुस्कुरा देता है। बच्चे की मुस्कान कवि के हृदय को अच्छी लगती है। उसकी मुस्कान को देखकर कवि का निराश मन खुश हो जाता है। उसे ऐसा लगता है जैसे कमल के फूल तालाब को छोड़कर उसके झोंपड़े में खिल उठे हैं। उस मुस्कान से प्रभावित संन्यास धारण कर चुका कवि पुनः गृहस्थ आश्रम में लौट आया। फसल कविता की मैं प्रश्न आपको बता देती हूँ। फसल कविता का पहला प्रश्न है, कवि के अनुसार फसल क्या है? कवि के अनुसार फसल ढेर सारी नदियों के पानी का जादू, अनेक लोगों के हाथों के स्पर्श की गरिमा और बहुत सारे खेतों की मिट्टी के गुण का मिलाजुला परिणाम है। अर्थात फसल किसी एक की मेहनत का फल नहीं, बल्कि इसमें सभी का योगदान सम्मिलित है। दूसरा प्रश्न है, कविता में फसल उपजाने के लिए आवश्यक तत्वों की बात की गई है, ये आवश्यक तत्व कौन से हैं? उत्तर है, प्रस्तुत कविता में कवि ने फसल उपजाने के लिए मानव परिश्रम, पानी, मिट्टी, सूरज की किरणों और हवा जैसे तत्वों को आवश्यक बताया है।